Hello friends, welcome to Madhu's kitchen. आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही हेल्दी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पे मटर लिए हैं। तो मटर को मैंने ना चार से पाँच घंटे तक भिगो के रख दिया था ताकि ये फूल जाए, अदरवाइज़ इसे बनाने में ना बहुत मुश्किल होता है। तो मटर हमारी फूल गई है, अब हम इसे बॉईल करेंगे। तो मैंने एक कुकर लिया है और कुकर में मटर को अच्छे से धो के डाल दिया है, साथ में एक आलू काट के दूँगी। तो ये आलू को ना मैंने बारीक करके काट लिया है छोटे टुकड़ों में, और इसे भी कुकर में हमें ऐड कर देना है ताकि आलू और मटर दोनों एक साथ मतलब बॉईल हो जाए, तो अच्छे से पक जाएगी। तो बाद में आपको कुकिंग के प्रोसेस में ज़्यादा देर पकाना नहीं पड़ेगा। तो अब हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और इसे हम चार सीटी आने तक गैस पे उबाल लेंगे। तो इसे बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। पराठा पूड़ी के साथ तो बहुत ही अच्छी लगती है। सुबह के नाश्ते में आप इसे सर्व कर सकते हैं या फिर इसे ना चाट के रूप में भी खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक प्याज और सात आठ लहसुन की कली और एक इंच अदरक को पेस्ट कर लिया है और यहाँ पे एक छोटे साइज़ के प्याज को बारीक करके काट के ले लिया है। और बाकी के मसाले ना कुकिंग के प्रोसेस में हम देखेंगे। तो यहाँ देखिए चार सीटी आने तक मैंने पका लिया। अब मैंने कढ़ाई में तेल ऐड किया है और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। सरसों तेल का यूज़ कर रही हूँ, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप रिफाइन ऑयल में भी बना सकते हैं। थोड़ा सा हम इसमें जीरा ऐड करेंगे और एक तेज़पत्ता और एक सूखी मिर्च ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को थोड़ी देर तक हम पका लेंगे। उसके बाद इसमें हम प्याज को ऐड करेंगे और प्याज को हमें लगातार चलाते हुए भुनना है तब तक जब तक कि प्याज सॉफ्ट ना हो जाए या फिर हल्का ब्राउन ना हो जाए। तो इसे ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही टेस्टी होती है। आप इसे चाट के रूप में भी खा सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है और बहुत ही हेल्दी भी होती है। तो इसे आप बच्चों को सर्व कीजिए नाश्ते में, उन्हें भी बहुत पसंद आएगा। तो देखिए प्याज हमारी हल्की हल्की सॉफ्ट हो गई है, थोड़ी सी ब्राउन होने लगी है। इस स्टेज में हम जो मैंने पीसा था ना प्याज को और अदरक लहसुन को, उसको ऐड करेंगे और इसे भी मसालों के साथ चला के अच्छी तरह से भून लेंगे। अच्छे से भूनेंगे ताकि कच्चा जो अदरक और लहसुन है उसका स्वाद जाने तक हम लोग भूनेंगे। तो अच्छे से लगातार चलाते हुए मसालों को भूनिएगा। मसाले जितने अच्छे से भुना जाता है ना, सब्ज़ी का टेस्ट उतना ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो मसालों को बहुत ही अच्छे से भुनिएगा। तो थोड़ी देर तक लगातार चलाते हुए भुनिएगा। उसके बाद इसमें हमें बेसिक से जो मसाले होते हैं वही ऐड करना है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा जीरा पाउडर लिया है। जीरा और धनिया को मैंने साथ में मिला के ले लिया था और थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, जितना तीखा खाते हैं उतना मिर्च ऐड कीजिएगा। और इन सारी चीज़ों को लगातार चलाते हुए मिला लेना है।
तो हमने ना मटर को बॉईल करते हुए नमक का यूज़ किया है, तो यहाँ पे ग्रेवी के लिए नमक नहीं ऐड करेंगे अभी, बाद में अगर देखेंगे नमक लगे तब हम ऐड करेंगे। अब इन सारे मसालों को अच्छे से हमें भूनना है, तो लगातार चलाते हुए भुनिएगा ताकि कढ़ाई से मसाले चिपके ना। तो बहुत ही अच्छे से मसालों को भुनिएगा। तो देखिए मसाले मेरे ऑलमोस्ट भुन गए हैं, मसालों से तेल अलग होने लगा है। तो इस स्टेज में ना हम जो मटर और आलू को बॉईल करके रखा था उसे इसमें ऐड कर देना है। तो सीरियसली ये बहुत ही टेस्टी होती है, तो इसे एक बार अपने घर पे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा, और अगर चैनल पे नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब इन सारे चीज़ों को ना मसालों के साथ हमें पकाना है, तो पहले तो इसे अच्छे से मिला लीजिए मसालों के साथ। और देखिए इसमें बहुत पानी है, ज़्यादा पानी की और ज़रूरत नहीं है, लेकिन थोड़ा सा मैं पानी ऐड कर दूँगी ताकि ये अच्छे से मतलब बॉईल हो जाए, मसाले मतलब सब्ज़ी के साथ अच्छे से मिल जाए। मटर को चलिए हम लोग तोड़ के देखते हैं कैसा मतलब ये पका है। तो देखिए मटर तो बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और आलू तो बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। तो मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया था और देखिए ग्रेवी में उबाल आ गई है, तो इसे हमें थोड़ी देर तक और पकाना है।
लास्ट में सब्ज़ी को उतारने से पहले इसमें आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। तो देखिए सब्ज़ी हमारी बन गई है। तो अब मैं इसे सर्व कर दूँगी। अगर रेसिपी पसंद आई है तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।